दमश्कार खबर समय जगत में आपका स्वागत है मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर टांड़ टांड़ थाना छेतर की ग्राम चूना पिया में एक गैस की टंकी से भरी हुई पिक अप चोरी हो गई एक तरफ सरकार लॉकडाउन के चलते घर बैठे सुविदा पहुचाने के लिए क्रत संकल पे थे वहीं दूसरी ओर चोर लिटेरों को इसका प्रभाव नहीं पड़ता उन्हें लोगों की परिशानी से कोई सारुकार नहीं है गुरवार दुपहर को हप गैस कंपनी की एक पिकप वाहन जिसमें 60 गैस टंकी भर कर गंधवानी से टांडा के नजदीक जूना पिया आए थे यहां 40 टंकी का वितरन करने जा रहे थे 20 से 25 लोटेरों ने गाड़ी रोक ली तथा बिक्री हुई टंकी की राशी करीब 43,500 रुपए नगत 20 टंकी भरी हुई तथा 40 टंकी खाली पिकप सहित ले गए गाड़ी तथा कंपनी मालिक संदीप सोलंकी गंधवानी है गाड़ी की ड्राइवर अनिलरावत निवासी बलवारी ने बताया कि गाड़ी में दर्याओ, मंडलोई, कुलदीप हम तीन लोग थे चुना पिया टंकी वित्रण कर वापस जा रहे थी अचानक 20-25 लोगों ने रोड पर पत्थर जमा कर घेराबंदी की तथा नगदी रुपए 4 मोबाइल एक चांदी का कड़ा एवं टंकियों से भरी पिक अप ले गए और गाड़ी में सब चीन के ले गए मोबाइल कितने पाइसत हैं पाइसे सर अमार पास करें चालिस प्तालिस के संथिंग और टंक्या किती थे थे तंकी साहांट के अमार पास भरी हुई थी सारी साहाट थे चालिस चालिस काले रिफिल दे देटी उजवाला के दाए तरह भरी थी वहां से रिटन आ रहे थे वापस अग्या नाम एजन्ची कहां कि ए गंधानी उसमें से किसी को पेचाना नई से और क्या क्या नुक्सान हुआ है बाकी को इस भी निशान निशार मोबाइल होगे रह गाउं में उद्धा चुम्पयां वाटके गाए उद्धा से फिर फॉन लागे तांडा पूलिस की गाड़ी में आयो हां से नहीं गाड़िस नहीं पर समय जगत के लिए टांडा से दीपक सौनी की रिपू देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों से रूबरू रहने क आपके लिए देख तरह ये कवर समय जगत